राजस्थान का सबसे बड़ा पशु मेला बाबा रामदेव पशु मेला नागौर की तैयारियां अंतिम चरण में हैं। इस मेले में देश के अलग अलग राज्यों से बड़ी संख्या में पशु आते हैं। बाबा रामदेव पशु मेला नागौरी पशुओं के लिए प्रसिद्ध है। इस मेले के शुरू होने में अभी कुछ समय शेष है, लेकिन इससे पहले ही सजावटी सामान और पशुओं के आभूषणों की दुकानें सजनी शुरू हो गई हैं। इनमें प्रमुख हैं घोड़े और घोड़ियों को सजाने के लिए मिलने वाले आभूषणों की दुकान। इन दुकानों में घोड़ों को सजाने के लिए जितने सामान मिलते हैं, उन्हें देखकर आप समझ जाएंगे कि ये ब्यूटी पार्लर सरीखी दुकान है। जीण, टाटी, सिंगार, पिलान, चादर, घुंघरू व टंकारी जैसे सामान से सजकर घोड़े घोड़ियों का रूप निखर आता है। जिस प्रकार से दुल्हन को संवारने के लिए अलग अलग आभूषणों को पहनाया जाता है, उसी तरह घोड़ा या घोड़ी के श्रृंगार के लिए उन्हें अलग अलग आभूषण पहनाए जाते हैं। घोड़ा या घोड़ी को सजाने में मोर, साज, सेवर, घुंघरू, पायल, पीरियां, झीन, झाल, चादर, लगाम व फूलों से सजी झाली आदि का प्रयोग किया जाता है। इन चीजों की दुकान लगाने वाले व्यापारी बबलू ने बताया कि पशुओं के शरीर के हिसाब से अलग अलग आभूषण होते हैं। घोड़े की गला सजाने के लिए साज सेवर तो गर्दन के लिए हार पहनाए जाते हैं। मुंह के लिए मोर टोकरी और लगाम है तो पीठ के लिए झीन, झाल, चादर व फूलों से सजी झाली व पीठ पर पचड़ी का प्रयोग किया जाता है। घोड़ी के पैरों को सजाने के लिए घुंघरू, पायल, पीरियां व झालीदार बनी रस्सी का प्रयोग किया जाता है।